Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज कवर करेंगे फाइव मिनट्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़। और न्यूज़ क्या है कि Large Hadron Collider, जो कि आप जानते हैं वर्ल्ड का लार्जेस्ट पार्टिकल एक्सेलरेटर है। पार्टिकल एक्सेलरेटर बेसिकली क्या होता है कि एक आप बोल सकते हैं एक मशीन है, एक सेटअप है जहाँ पे प्रोटॉन को बहुत हाई स्पीड से थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बहुत हाई स्पीड से एक्सेलरेट कराया जाता है और फिर आपस में उनको टकराया जाता है, कोलिजन कराया जाता है दो प्रोटॉन का। फिर उससे बहुत सारे Subatomic Particles निकल के आते हैं जिसके बारे में हम लोग रिसर्च करते हैं। तो ये कहाँ होता है आपका Large Hadron Collider, जो कि हम लोग देखेंगे कहाँ पर आपका स्विस और फ्रेंच बॉर्डर पे ये सिचुएटेड है। तो अभी रिसेंटली इन्होंने फिफ्थ जुलाई को जो है एक, एक जो है बीम इन्होंने बम्बार्ड किया और उसके बाद कुछ नए पार्टिकल्स निकल के आए हैं। तो इसी कारण ये न्यूज़ में था, तो इसको कवर करना ज़रूरी था। अब देखें कि ये क्या हुआ है। जो न्यू, जैसे उनको अभी तीन नए थ्री एग्जॉटिक एडिशंस हुए हैं उनके एलिमेंट्री पार्टिकल्स जितना उनके पास ऑलरेडी थे, उसमें से एक उनको एक बहुत ही अनोखा मिला है पेंटा क्वार्क। अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे, आप फोटो में देख सकते होंगे। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें फाइव क्वार्क्स मिलकर वो बना है। क्वार्क्स क्या होता है, तो क्वार्क्स के बारे में हम लोग थोड़ा जान लेते हैं। देखिए एक लेक्चर आएगा जिसमें हम लोग एलिमेंट्री पार्टिकल्स के बारे में देखेंगे। एलिमेंट्री पार्टिकल्स बेसिकली क्या होता है, जैसे आपने आपने पढ़ा है एटम, एटम के विदिन हम पढ़ते हैं न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियस के विदिन हम लोग पढ़ते हैं प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ठीक है। तो ये सब हम लोग पढ़ रहे हैं कि ये सब Subatomic Particles हैं। तो इनसे भी और भी छोटे छोटे पार्टिकल्स अब आ गए हैं, जैसे आप सुने होंगे लेप्टॉन्स। जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको हम लोग लेप्टॉन्स बोलते हैं। लेप्टॉन्स में और भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके क्या होते हैं, लेप्टॉन्स के अलावा फिर होते हैं आपके क्या होते हैं बताइए, जो हम लोग पढ़ेंगे हैड्रॉन्स, ठीक है। हैड्रॉन्स के विदिन भी हम लोग देखेंगे कि कैसे मीजॉन्स आते हैं और बेरियॉन्स आते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंट क्लासिफिकेशन है एलिमेंट्री पार्टिकल्स का, ये हम लोग किसी दूसरे लेक्चर में। लेकिन आप देखिए कि ये जो क्वार्क है, ये क्वार्क बेसिकली क्या होता है, आप मान सकते हैं सबसे छोटा पार्टिकल होता है जो कि आपके हैड्रॉन को बनाता है, ठीक है। मतलब आप हैड्रॉन का जो भी अगर हम माइक्रो स्ट्रक्चर देखें, उसको भी अगर हम लोग एनालाइज करना चाहें तो वो होता है आपके क्वार्क में। क्वार्क बेसिकली एक मॉडल है जिसके विदिन हम लोग ये सारे चीज़ जो है पढ़ते हैं। तो इन्होंने क्या किया, एक पेंटा क्वार्क जो है डिस्कवर किया, उसके बाद उनको एक कपल ऑफ एक फर्स्ट एवर पेयर जो है वो मिला है टेट्रा क्वार्क्स का, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो स्ट्रे ये D S D you see ये सब जो है ये क्वार्क्स का नाम है, ठीक है। बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ क्वार्क होता है जिसको हम लोग जिस लेक्चर में देखेंगे वहाँ पर अच्छे से देखेंगे। लेकिन अगर आपसे अभी क्वेश्चन पूछा जाए तो पेंटा क्वार्क और first ever pair of tetra quarks मिला है रिसेंटली। अब थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है। देखिए LHC जो Large Hadron Collider है, ये जाइंट कॉम्प्लेक्स मशीन है, build to study particles that are smallest known building blocks of all things. हमने कहा कि इस तरह का मशीन है जिसमें हम लोग प्रोटॉन को आपस में टकराते हैं, जिसकी वजह से उनका इंटरेक्शन होता है और इंटरेक्शन की वजह से डिफरेंट पार्टिकल्स निकल के आते हैं, उसके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं। अब देखिए ये क्या है, ये ऐसा हमने देखिए एक सर्कल बना हुआ है, ये इतना लंबा पाइप टाइप का बिछा हुआ है और ये कहाँ पर है आपका स्विस फ्रेंच बॉर्डर के पास। वहाँ पे ये सत्ताईस किलोमीटर लॉन्ग ट्रैक लूप के जैसा बना हुआ है और 100 मीटर अंडरग्राउंड ये बरीड है। और अगर आप बोलेंगे ये देखिए सी एम एस, एलाइस और एटलस और एल एच सी बी है, तो ये बेसिकली ये क्या है, ये यहाँ पर जैसे जो ये बम्बार्डमेंट होता है तो उससे जो पार्टिकल्स निकलते हैं, तो ये सब जो है आप एक तरह से बोल सकते हैं कलेक्शन सेंटर्स है, एक्सपेरिमेंट सेंटर्स है। यहाँ पर जो है ये जो पार्टिकल्स निकल के आते हैं उनको एनालाइज किया जा सकता है, ठीक है। जैसे एटलस है, एलिस है, एल एच सी बी है, सी एम एस है। और ये आप देख रहे हैं, देखिए प्रोटॉन, प्रोटॉन ये जिसमें ट्रैवल करा इस डायरेक्शन में और इधर से एक प्रोटॉन ट्रैवल करा इस डायरेक्शन में, दोनों आपस में टकराते हैं तो पार्टिकल्स निकल के जो है और इधर उधर जाते हैं, जिसको ये सारे एग्जामिनेशन सेंटर्स जो है उसको कलेक्ट करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो एक बहुत ही बड़ा स्ट्रक्चर है। अब हम लोग इसको देखते हैं ये अंडरग्राउंड में कैसा दिखता है। देखिए बिल्कुल ऐसा दिखेगा, एक पाइपलाइन की तरह चलता है, ठीक है, एक पाइपलाइन की तरह, और सर्कल्स में है ये। और इसको अगर आप मैग्नीफाई करेंगे तो ये आप देखिए ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स है, ये इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट्स क्यों यूज़ होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट से क्या होता है, पार्टिकल को एक्सेलरेट किया जाता है। आपको पता है इलेक्ट्रोमैग्नेट्स जो है स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं और मैग्नेटिक फील्ड में आप किसी भी पार्टिकल को एक्सेलरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं, बहुत हाई करंट इसमें फ्लो करता है, तो ये गर्म भी बहुत हो जाता है, तो इसको इसमें लिक्विड हीलियम यूज़ किया जाता है इनको ठंडा रखने के लिए, बहुत ही ठंडा रखा जाता है इनको, सुपर कूल्ड सिस्टम्स है ये। तो बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम है और ये कहाँ पे ऑपरेट करता है आपका स्विस फ्रेंच बॉर्डर पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो जिस जिस जो ऑर्गेनाइजेशन इसको ऑपरेट करती है उसका नाम है सर्न, जिसको जिसका फुल फॉर्म तो फ्रेंच में, लेकिन हमारे काम का है इसको इंग्लिश में बोलते हैं European organisation for nuclear research. ये पूरी तरह से जो है हैंडलिंग करता है LHC का। और जो है ये क्या है बेसिकली ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये डिफरेंट Subatomic Particles के डिस्कवरी के डायरेक्शन में न्यूक्लियर फिजिक्स में काम करते हैं। इंडिया भी जो है इसका एक एसोसिएट मेंबर है, बना है कब, इसने 2016 में ज्वाइन किया है सर्न। तो इसके लिए इंडिया को सालाना 78 करोड़ रुपया जो है सर्न को डोनेट करना पड़ता है फॉर देयर रिसर्च पर्पसेस। अब देखिए इस एसोसिएट मेंबर तो इंडिया है, उसको वो मेंबर है, वो पार्टिसिपेट कर सकता है रिसर्च में, लेकिन है कि उसको वोटिंग राइट्स में नहीं मिला हुआ है। जो काउंसिल में वोटिंग राइट्स होता है वो सिर्फ आपके परमानेंट मेंबर्स को मिलता है। तो आपको बताना है कि सर्न में कौन से कितने मेंबर्स हैं और टोटल परमानेंट कितने मेंबर्स हैं, वो आपको जो है गूगल करके देखना है, क्योंकि ये सब अगर आप खुद से इन्फॉर्मेशन सर्च करेंगे तो आपको एग्जाम में भी याद रहेगा, ठीक है। तो एक छोटा सा न्यूज़ था जिसको हम लोग कवर किए। अब किसी एक डिफरेंट लेक्चर में हम लोग जो है क्वार्क मॉडल एलिमेंट्री पार्टिकल्स को भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, तो वहाँ पर आपको जो है सारा चीज़ जो है अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं, तब तक थैंक यू।